नमस्कार दोस्तों, Lv Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में कक्षा 12 Physics Kumar mittal book के तेरहवें चैप्टर प्रकाश का परावर्तन, गोलीय दर्पण तथा प्रकाश का अपवर्तन के न्यूमेरिकल का Part 1 बताऊंगा। अगर आपने इसके पहले सभी चैप्टर्स के न्यूमेरिकल्स का वीडियो नहीं देखा है तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर वो सभी वीडियो देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है कि 24 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण के सामने 3 सेंटीमीटर की दूरी पर एक मोमबत्ती रखी है, मोमबत्ती के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, 24 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या यानी कि आपको यहाँ पर वक्रता त्रिज्या का मान दिया गया, कैपिटल आर का मान 24 सेंटीमीटर दिया गया है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए लिखा है कि दर्पण के सामने 3 सेंटीमीटर की दूरी पर एक मोमबत्ती रखी है। मोमबत्ती यहाँ पर वस्तु है, यानी कि दर्पण से वस्तु की दूरी आपको दी गई है 3 सेंटीमीटर और इसको हम लोग लिखते हैं यू से। तो दर्पण के से वस्तु की दूरी हमेशा माइनस में लिखना है, यानी कि यू का मान यहाँ पर हम लोग लिखेंगे माइनस तीन सेंटीमीटर। और इसमें मोमबत्ती के प्रतिबिंब की स्थिति यानी कि वी का मान आपको ज्ञात करना है। तो इसमें हम लोग को वक्रता त्रिज्या यानी कि कैपिटल आर, इसका मान यहाँ पर दिया गया है 24 सेंटीमीटर, ये इतना हो जाएगा यहाँ पर वक्रता त्रिज्या का मान। इसके अलावा यहाँ पर दर्पण से वस्तु की दूरी यानी कि यू का मान दिया गया है 3 सेंटीमीटर, तो इसका मान यहाँ पर हम लोग माइनस में लेंगे, माइनस का 3 सेंटीमीटर। और इसमें हम लोगों को प्रतिबिंब की स्थिति यानी कि वी का मान जो है वो ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, इसमें पहले हम लोग ज्ञात करेंगे फोकस दूरी यानी कि एफ, और फोकस दूरी का सूत्र होता है एफ बराबर आर बाई टू। आर का मान यहाँ पर हम लोग लिखेंगे 24 बट्टे में हो जाएगा 2, इसको भाग करेंगे तो एफ बराबर आएगा यहाँ पर 12 सेंटीमीटर। तो अब यहाँ पर ध्यान देना, आपको क्वेश्चन में दिया गया था अवतल दर्पण, तो अगर अवतल दर्पण दिया गया है तो उसमें याद रखना कि अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो ऋणात्मक होती है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं अवतल दर्पण हेतु एफ बराबर जो हम लोग प्रयोग करेंगे उसका मान माइनस बारह सेंटीमीटर लिखा जाएगा। तो सूत्र होता है दर्पण के लिए वन बट्टे एफ बराबर वन बट्टे वी प्लस वन बट्टे यू, ये इतना होगा। तो यहाँ पर अब ध्यान दीजिए, वन बट्टे एफ का मान हम लोग लिखेंगे माइनस बारह, ये इतना हो जाएगा। इसके बाद वन बट्टे वी आपको ज्ञात करना है। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए वन बट्टे यू, यू का मान माइनस में दिया गया तो प्लस माइनस मिलके यहाँ पर माइनस का आप लिख सकते हैं 3, इस प्रकार से। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए वी ज्ञात करना है तो ये संख्या हम लोग इधर लाएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, यानी कि एक बट्टे तीन फिर माइनस एक बट्टे बारह बराबर एक बट्टे वी. इन दोनों का लासा लेंगे तो इसका लासा आ जाएगा यहाँ पर 12, 3 से इसको भाग करेंगे अगर तो तीन चौक बारह यानी कि 4 बार जा रहा है तो ऊपर 4 से गुणा करके लिख देना है। फिर यहाँ पर बारह एक कम बारह तो यहाँ पर आ जाएगा 1, बराबर वन बटे वी. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर यहाँ से हम लोग वन बटे वी ज्ञात करते हैं तो चार से एक घटाएंगे तो यहाँ पर आएगा तीन और बटे में आएगा बारह। इसको अगर भाग करेंगे तो तीन एक कम तीन और फिर तीन चौक बारह, तीन से काट दिया गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वन बटे वी बराबर आया है वन बटे फोर, यानी कि जब वी ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर ये आ जाएगा चार सेंटीमीटर। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वी का मान आया है प्लस में चार, तो प्लस में आया है, इसका मतलब जो प्रतिबिंब बनेगा वो दर्पण के पीछे बनेगा। यहाँ पर याद रखिएगा प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, दर्पण के पीछे। तो इसमें कुछ स्थितियां हैं, आप ध्यान रखिएगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये मुख्य अक्ष है, यहाँ पर आपको ये अवतल दर्पण दिया गया है। तो अगर अवतल दर्पण के बाईं ओर कोई वस्तु या फिर उसका प्रतिबिंब है तो जो चीज़ इसके बाईं ओर होती है उसका मान हम लोग माइनस में लेंगे। याद रखिएगा दर्पण के बाईं ओर स्थित सारी दूरी जो होंगी, यानी कि चाहे वो वस्तु की दूरी हो या फिर अगर प्रतिबिंब बन रहा है तो उसकी दूरी, ये सब माइनस में लेना है। अगर दर्पण के दाईं ओर या फिर कह सकते हैं दर्पण के पीछे कोई भी दूरी होगी तो वहाँ पर उसका मान लेंगे प्लस में। इसीलिए यहाँ पर v का मान प्लस में आया था, इसका मतलब प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया कि दो सेंटीमीटर ऊंचाई की एक वस्तु अवतल दर्पण से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है, दर्पण द्वारा इसका वास्तविक प्रतिबिंब तीन सेंटीमीटर ऊंचा बनता है, ज्ञात कीजिए। पहला पॉइंट दिया गया दर्पण की फोकस दूरी, फिर दूसरा है इसमें प्रतिबिंब की स्थिति। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें लिखा है कि दो सेंटीमीटर ऊंचाई की एक वस्तु, यानी कि यहाँ पर आपको वस्तु की ऊंचाई दी गई है दो सेंटीमीटर। तो वस्तु की ऊंचाई को हम लोग लिखते हैं ओ से, कैपिटल ओ से लिखेंगे ऑब्जेक्ट, यहाँ पर ओ से दो हो जाएगा। इसके बाद अवतल दर्पण से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी, यानी कि ये वस्तु की दूरी दी गई है, यानी कि यू का मान दिया गया आपको, तो यू का मान हम लोग माइनस में लेते हैं, तो यहाँ पर माइनस सोलह सेंटीमीटर लिखा जाएगा। इसके बाद लिखा है दर्पण द्वारा इसका वास्तविक प्रतिबिंब तीन सेंटीमीटर ऊंचा बनता है, तो ये प्रतिबिंब की ऊंचाई दी गई, यानी कि आई का मान, प्रतिबिंब इमेज, इसको हम लोग लिखते हैं आई से, आई का मान आपको दिया गया तीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आपको पहले ज्ञात करना है दर्पण की फोकस दूरी, यानी कि एफ का मान ज्ञात करना है, और प्रतिबिंब की स्थिति यानी कि वी का मान ज्ञात करना है। तो ध्यान दीजिए, तो इसमें हम लोगों को वस्तु की दूरी दी गई यानी कि यू, इसका मान दिया गया है माइनस सोलह सेंटीमीटर, ये आपको हमेशा प्लस में दिया जाएगा, आपको वस्तु की दूरी माइनस में लेना है यहाँ पर। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई दी गई थी, प्रतिबिंब की ऊंचाई को लिखते हैं हम लोग आई से, इसका मान दिया गया है तीन सेंटीमीटर। इसके अलावा वस्तु की ऊंचाई दी गई थी, इसको लिखते हैं ओ से, इसका मान आपको दिया गया दो सेंटीमीटर। इसमें आपको ज्ञात करना है फोकस दूरी यानी कि एफ का मान, इसके अलावा प्रतिबिंब की स्थिति यानी कि वी का मान यहाँ पर आपको ज्ञात करना है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें सूत्र होता है पहले आई बटे ओ बराबर वी बटे यू, इतना सूत्र होता है। तो अब इसमें अगर हम लोग मान रखेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आई का मान तीन दिया गया है, ओ का मान आपको दो दिया गया है, इसके बाद वी बटे में यू का मान यहाँ पर हो जाएगा माइनस सोलह, इतना होगा। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब यहाँ से हम लोग v ज्ञात करेंगे तो सोलह इधर गुणे में आएगा, यानी कि ये हो जाएगा तीन गुणे माइनस सोलह बटे दो। इसको यहाँ पर हम लोग कैंसिल कर सकते हैं, दो अट्ठे सोलह, यानी कि ये आ जाएगा v बराबर आठ त्रिक चौबीस। तो इसका मान यहाँ पर आ गया माइनस चौबीस सेंटीमीटर। तो अब की बार ध्यान दीजिए, यहाँ पर v का मान माइनस में आया है, तो माइनस में आया इसका मतलब दर्पण के सामने बनेगा, यानी कि दर्पण के बाईं ओर। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि प्रतिबिंब की जो स्थिति होगी, यहाँ पर लिखेंगे आप प्रतिबिंब की स्थिति दर्पण के सामने 24 सेंटीमीटर पर होगी। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिख दिया गया दर्पण के सामने, तो यहाँ पर अब माइनस लगाने की आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब ये प्रतिबिंब दर्पण के बाईं ओर बन रहा है, इसलिए यहाँ पर दर्पण के सामने लिख दिया गया, तो यहाँ पर माइनस लगाने की आवश्यकता नहीं है। सीधे आप बता सकते हैं कि 24 सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा। अब इसमें हम लोगों को फोकस दूरी ज्ञात करनी है, तो इसके लिए सूत्र प्रयोग करेंगे। यहाँ पर हम लोग वन बट्टे एफ बराबर वन बट्टे वी प्लस वन बट्टे यू. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, वन बट्टे वी का मान अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है माइनस चौबीस, फिर इसके बाद यू, यू का मान आपको क्वेश्चन में दिया गया है एक बटे सोलह, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए प्लस था, इसका मान हम लोग माइनस सोलह रखेंगे तो ये माइनस हो जाएगा यहाँ पर, तो ये आएगा वन बट्टे एफ बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए दोनों माइनस में है तो आप माइनस कॉमन ले लीजिए, ये हो जाएगा एक बट्टे चौबीस और प्लस में एक बट्टे सोलह, इसके बाद माइनस, यहाँ पर इन दोनों का लासा लेना है आपको, तो लासा यहाँ पर ले लेते हैं अड़तालीस। अब ध्यान दीजिए चौबीस दूना अड़तालीस, दो बार जाएगा तो ऊपर दो से गुणा करके लिख दीजिए, दो एक कम दो, यहाँ पर सोलह तीन अड़तालीस तो तीन से गुणा करके लिख देंगे, इतना आ जाएगा, यानी कि वन बट्टे एफ बराबर दो और तीन मिल के यहाँ पर हो जाएगा पाँच और बट्टे में यहाँ पर आ जाएगा अड़तालीस। तो ये मान वन बट्टे एफ का है। तो जब यहाँ से हम लोग एफ का मान ज्ञात करेंगे तो ये संख्या पलट जाएगी, यानी कि ये हो जाएगा माइनस अड़तालीस बट्टे पाँच। इसको हम लोग भाग करेंगे तो पाँच नवा पैंतालीस, फिर दशमलव लगाएंगे, पाँच छक्का तीस, यानी कि नौ दशमलव छः सेंटीमीटर, और ये माइनस में, तो माइनस में फोकस दूरी जो होती है वो अवतल दर्पण की होती है। तो इसे आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, यानी कि F बराबर नौ दशमलव छः सेंटीमीटर और इसके आगे आप लिख दीजिए अवतल। तो अवतल लिखा रहेगा तो इसका मतलब फिर यहाँ पर आपको माइनस लगाने की आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब इसकी फोकस दूरी यहाँ पर ऋणात्मक होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया कि एक अवतल दर्पण अपने से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु का तीन गुना बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, लिखा है एक अवतल दर्पण अपने से 10 सेंटीमीटर दूर रखी वस्तु, यानी कि वस्तु की दूरी दी गई है यू का मान, तो इसे हम लोग लिखेंगे यू बराबर माइनस दस सेंटीमीटर। और फिर लिखा है इसमें कि रखी वस्तु का तीन गुना बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, तो दर्पण की वक्रता त्रिज्या यानी कि आर का मान हम लोगों को यहाँ पर ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, तो इसमें हम लोगों को वस्तु की दूरी दी गई यानी कि यू का मान दिया गया है माइनस दस सेंटीमीटर, इतना दिया गया है। और इसके अलावा इसमें आपको दिया गया था कि प्रतिबिंब जो है वो वस्तु से तीन गुना बड़ा बनता है, ये प्रश्न में आपको दिया गया, तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी कि प्रश्न अनुसार आई बटे ओ बराबर थ्री। यहाँ पर ध्यान दीजिए कैसे, यहाँ पर प्रतिबिंब बटे वस्तु बराबर थ्री, यानी कि अगर यहाँ से हम लोग आई का मान ज्ञात करेंगे तो इससे आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, यानी कि थ्री ओ, यानी कि प्रतिबिंब की जो लंबाई है वो वस्तु की लंबाई की तीन गुनी होगी। तो यहाँ पर सूत्र हो जाएगा आई बटे ओ बराबर वी बटे यू. तो इसके अनुसार यहाँ पर ध्यान दीजिए आप, आई बटे ओ इसका मान हम लोग लिखेंगे यहाँ पर तीन, इसके बाद वी बटे में यू, इसका मान आपको दिया गया है यहाँ पर माइनस दस। तो जब यहाँ से हम लोग v ज्ञात करेंगे तो ये इधर गुणे में आएगा, यानी कि दस तिहाई तीस, तो इसका मान यहाँ पर आ जाएगा माइनस तीस सेंटीमीटर, ये इतना होगा। अब इसके बाद इसमें हम लोगों को पहले फोकस दूरी ज्ञात करेंगे, तो इसके लिए सूत्र होगा वन बट्टे एफ बराबर वन बट्टे वी प्लस वन बट्टे यू. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वन बट्टे वी का मान यहाँ पर हम लोग लिखेंगे माइनस तीस, फिर प्लस वन बट्टे यू का मान आपको दिया गया माइनस दस। इसमें आप माइनस कॉमन लेंगे, तो जब माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ पर ये आएगा एक बट्टे तीस और प्लस एक बट्टे दस। इसके बाद इसका लासा यहाँ पर लिया जाएगा तीस, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर तीस दिया गया था तो यहाँ ऊपर लिख देना है आपको वन, फिर प्लस दस तिहाई तीस, तो यहाँ पर ये आ जाएगा तीन, यानी कि वन बट्टे एफ बराबर इन दोनों को ऐड करेंगे तो इसका मान आ जाएगा चार और बट्टे में हो जाएगा तीस। इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर इसको हम लोग दो से कैंसिल करें तो दो दूनी चार और यहाँ पर ये पंद्रह दूनी तीस, इस प्रकार से आएगा। तो अगर यहाँ पर एफ ज्ञात किया जाए तो एफ बराबर आ जाएगा माइनस का पंद्रह बट्टे दो, इतना हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिए ये फोकस दूरी हो गई, यानी कि एफ का मान इसे हम लोग सेंटीमीटर में लिखेंगे। अब इसमें हम लोग ज्ञात करना है वक्रता त्रिज्या, तो सूत्र होता है वक्रता त्रिज्या का आर बराबर टू एफ। यहाँ पर वक्रता त्रिज्या स्मॉल आर से लिख दी गई है, बाकी आप चाहे तो कैपिटल आर भी लिख सकते हैं। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर दो और फोकस दूरी का मान माइनस पंद्रह बट्टे दो, तो दो से दो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा और आर यानी कि वक्रता त्रिज्या का मान आ जाएगा माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, तो ये इसका आंसर हो जाएगा।
इसके बाद चौथा क्वेश्चन दिया गया कि एक तीन सेंटीमीटर ऊंची वस्तु पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने बीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। दर्पण से कितनी दूरी पर पर्दा रखा जाए ताकि पर्दे पर इसका चमकीला प्रतिबिंब बने? प्रतिबिंब की प्रकृति तथा आकार ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहले लिखा है एक तीन सेंटीमीटर ऊंची, यानी कि यहाँ पर वस्तु की ऊंचाई आपको दी गई है। आप कह सकते हैं यहाँ पर ओ का मान आपको दिया गया तीन सेंटीमीटर, और फिर लिखा है पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण, एफ का मान आपको दिया गया है, अवतल है इसलिए माइनस पंद्रह सेंटीमीटर लिखेंगे यहाँ पर हम लोग। इसके बाद लिखा है अवतल दर्पण के सामने बीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु, यानी कि यू का मान दिया गया माइनस बीस सेंटीमीटर, और दर्पण से कितनी दूरी पर पर्दा रखा जाए ताकि पर्दे पर इसका चमकीला प्रतिबिंब बने, यानी कि प्रतिबिंब की दूरी हम लोग यहाँ पर ज्ञात करेंगे वी का मान, और फिर इसमें आपको प्रतिबिंब की प्रकृति तथा आकार बताना है। तो अब ध्यान दीजिए, तो इसमें हम लोगों को फोकस दूरी दी गई यानी कि एफ, इसका मान दिया गया माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। इसके अलावा वस्तु की दूरी यानी कि माइनस बीस सेंटीमीटर ये दिया गया है, और वस्तु कितनी ऊंची है उसका मान भी आपको दिया गया है यानी कि तीन सेंटीमीटर। तो इसमें हम लोग पहले स्थिति ज्ञात करेंगे पर्दे की यानी कि प्रतिबिंब की। तो सूत्र प्रयोग करेंगे वन बट्टे एफ बराबर वन बट्टे वी प्लस वन बट्टे यू. तो यहाँ से ध्यान दीजिए, अगर हम लोग इसमें से वन बट्टे वी ज्ञात करें तो यू इस तरफ आएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन बट्टे एफ माइनस वन बट्टे यू. तो अब यहाँ पर ये हो जाएगा वन बट्टे वी बराबर वन बट्टे एफ का मान माइनस पंद्रह, इसके बाद माइनस वन बट्टे यू का मान ध्यान दीजिए माइनस बीस रखेंगे तो ये हो जाएगा यहाँ पर प्लस बीस। इस प्रकार से अब इन दोनों का लासा लेंगे यहाँ पर, तो इसका लासा यहाँ पर ध्यान दीजिए हम लोग लेंगे साठ, पंद्रह से इसको भाग करेंगे तो पंद्रह चौको साठ यानी कि चार बार जाएगा तो ऊपर लिख देंगे माइनस चार एकम चार, इसके बाद प्लस बीस त्याई साठ तो यहाँ पर आ जाएगा तीन। तो अब यहाँ पर हम लोग माइनस चार से जब तीन घटाएंगे तो इसका मान आ जाएगा माइनस का एक बट्टे साठ, ये मान वन बट्टे वी का है। जब वी यहाँ से ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस साठ सेंटीमीटर, यानी कि आप यहाँ पर बता सकते हैं कि पर्दे को अवतल दर्पण के सामने माइनस आया इसलिए अवतल दर्पण के सामने साठ सेंटीमीटर दूरी पर रखना होगा। वी का मान माइनस में आया था इसलिए यहाँ पर दर्पण के बाईं ओर ही रखना है पर्दे को, इसीलिए लिखा गया पर्दे को अवतल दर्पण के सामने 60 सेंटीमीटर दूरी पर रखना होगा। अब इसके बाद इसमें हम लोग उसकी प्रकृति बतानी है, तो अब ध्यान दीजिए आपको एक सूत्र बताया गया है आई बट्टो ओ बराबर वी बटे यू. तो इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर आई बटे ओ का मान आपको दिया गया है तीन, इसके बाद वी इसका मान अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है माइनस साठ और यू इसका मान दिया गया है माइनस बीस। इसको अगर भाग कर दें बीस तेईस साठ इतना आएगा। तो अगर यहाँ से हम लोग आई ज्ञात करते हैं तो ध्यान दीजिए इधर तीन त्रिक का नौ, यहाँ पर ये हो जाएगा नौ सेंटीमीटर, यानी कि प्रतिबिंब का जो आकार होगा वो नौ सेंटीमीटर होगा। तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि प्रतिबिंब का आकार बराबर नौ सेंटीमीटर इतना हो जाएगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर प्रतिबिंब जो मान आया है इसका मान नौ सेंटीमीटर आया, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं कि प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होगा, क्योंकि पर्दे को बाईं ओर रखा गया था इसलिए प्रतिबिंब बाईं ओर बनेगा, इसलिए यहाँ पर प्रतिबिंब जो होगा वो वास्तविक और उल्टा होगा। तो वही यहाँ पे लिखा गया कि प्रतिबिंब वास्तविक एवं उल्टा होगा। तो बाकी के क्वेश्चंस मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।